हाय एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का फिर से एक नए वीडियो के साथ स्वागत है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को बता दूं कि मलेशिया में खास करके वीजा को लेके अभी जो है बहुत ही ज्यादा जो है धोखाधड़ी हो रहा है दोस्तों। आप लोगों को बता दूं कि ये यहाँ पर एक स्क्रीन वीडियो देख सकते हैं कि मैंने पहली स्क्रीन वीडियो इसलिए लगा दिया हूं दोस्तों कि किस टॉपिक में मैं बात करने वाला हूं जो आप लोगों को समझ में आए। आप लोगों को बता दूं यहाँ पर देख सकते हैं कि बांग्लादेशी वर्करों को जो है यहाँ का मलेशिया का बहुत सारे ऐसे एजेंट है जो बहुत ही ज़्यादा धोखाधड़ी करके मलेशिया में जॉब के बहाने और बहुत सारे ऐसे काम के बहाने जो अभी बुला रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर अभी बहुत ही ज़्यादा ऐसे कंट्रीज का जो नाम नहीं दिए हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ bangladesh को टारगेट करते हुए कहा है और इन्होंने लिखा है कि देखिए न्यूज़ में छापा है कि देखिए bangladesh से उसका बहुत ही ज़्यादा अच्छे तालमेल है और वो वर्करों को धोखा नहीं देना चाहते, ना ही वहाँ का पब्लिक को कुछ ऐसे मुसीबत में डालना चाहते हैं। तो ये एक न्यूज़ के माध्यम से बताना चाहते हैं। इसमें न्यूज़ में देखिए आप लोगों को साफ-साफ क्लियर इसमें दिखाई देगा कि जो मलेशिया में ये जो लिखते हुए बोले हैं कि न्यूज़पेपर में जो लिखा हुआ है वही मैं आप लोगों को रिपीट कर दूं कि ये लोग बोल रहे हैं कि मलेशिया में जो है वर्करों को bangladesh से जो है बुला लेते हैं और जो है बहुत सारे ऐसे एजेंट जो है अभी ये कर रहे हैं, धोखाधड़ी कर रहे हैं। और जो लोग वर्कर लोग आ रहे हैं वो लोगों को कितना पैसा खर्चा करता करके जो है यहाँ पर आते हैं और बहुत सारे ऐसे जो है पैसे लेके आते हैं। और इसमें ये साफ-साफ लिखा हुआ है कि वो लोग ऋण के हिसाब से फिर लेके आते हैं, ब्याज के दर पे पैसा उठाते हैं। और आप लोगों को बता दूं कि ये लोग बहुत ही ज़्यादा इन लोगों का खर्चा होता है मलेशिया आने के लिए। अगर एक बांग्लादेशी अगर मलेशिया आते हैं तो 4 से 5 लाख वो लोगों का खर्चा होता है दोस्तों, वो वहाँ, वहाँ का bangladesh का। तो आप लोग सोच सकते हैं कि मलेशिया में अगर लोग आते हैं इंडिया से और इंडिया का हाईएस्ट कितना खर्चा होता है, 70 से 60 हज़ार तक जो ज़्यादा ठगबाज करते हैं वो लोगों का खर्चा होता है उतने। लेकिन bangladesh का पूरा उल्टा है। एक वर्कर अगर मलेशिया के लिए अगर वीज़ा वर्क वीज़ा अगर लगाने के लिए ये करते हैं, एजेंट के पास जाते हैं, तो ये लोगों को 4 से 5 लाख जो है रुपया देना पड़ेगा bangladesh का, और वहाँ से फिर आएंगे और फिर काम करने लगेंगे। अगर वहाँ से 4-5 लाख रुपया खर्चा करके अगर यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर आने के बाद अगर उसको काम ही ना मिले, जैसे इस न्यूज़ में आप लोगों ने देखा कि उसको अगर काम ही ना मिले तो उसका हालत क्या होगा। और ऐसा कोई नहीं है जो अमीर लोग, ये खास करके ये प्लांटेशन काम में हो या तो वर्क वीजा लेके कोई भी अमीर लोग नहीं आते हैं। और अमीर लोग अगर आएंगे 5 लाख देके यहाँ पर तो कोई नहीं आएगा दोस्तों। और bangladesh का लोग यहाँ पर 5 लाख देके यहाँ पर आते हैं और 4-5 लाख खर्चा करके यहाँ पर आते हैं और ब्याज में लेते हैं या तो फिर कहीं लोन लेते हैं, उसके द्वारा फिर यहाँ पर आते हैं। और यहाँ पर आके वो लोगों को पता चलता है कि वो लोगों को जॉब के जरिए या तो बहुत सारे कंपनियों का नाम बता देते हैं कि इस कंपनी में तुम्हारा जॉब लग गया है। जैसे देखिए बहुत सारे ऐसे कंपनी है, प्लांटेशन का हो, एग्रीकल्चर का हो, और बहुत सारे ऐसे कॉन्ट्रैक्शन का काम होते हैं, रेस्टोरेंट, होटल, इस तरह का बहुत सारे ऐसे कंपनियों का नाम बता देते हैं दोस्तों और यहाँ पर आके बुला लेते हैं। लेकिन यहाँ पर फ्रॉडगिरी होते हैं कि मलेशिया का जो, अ, रियल जो, अ, अगर सरकार जो अगर इसमें ये करते हैं तो अगर इसमें पता करते हैं तो इसमें कोई भी वीज़ा अभी ओपन नहीं है और मलेशिया सरकार को इसका कुछ भी खबर नहीं रहता है। लेकिन जब ये मतलब बहुत सारे छानबीन करते हैं और bangladesh का ज़्यादातर वर्कर आते हैं दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि मलेशिया में अगर ज़्यादातर आपको अगर काम करने के लिए अगर कोई भी जगह में देखने के लिए मिलेगा तो आपको ज़्यादातर बांग्लादेशी वर्कर देखने के लिए मिलेगा। क्योंकि आज का जो टॉपिक है आप लोगों को समझाने का एक जरिया है दोस्तों। क्योंकि देखिए अगर bangladesh का मैं बात कर रहा हूँ तो ये सबके लिए है, ऐसा नहीं कि वो लोगों के लिए ही है। अगर कोई भी आपको अगर अभी वीज़ा जो दे रहे हैं फ्रॉडगिरी से, बहुत सारे ऐसे फ्रॉड हो रहे हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा फ्रॉड हो रहे हैं और यहाँ पर वर्कर को आके काम नहीं मिलते हैं। आ तो जाते हैं, बोलते हैं हाँ वीज़ा Work Visa लग गया है, आप जा, जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे ऐसे कंपनी को नाम दे देते हैं कि तुम्हारा इस कंपनी में जो है वीज़ा लग चुका है और आप लोग इससे जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आके जो है आपको ना कंपनी मिलते हैं और ना काम मिलते हैं, फिर आपको रोना धोना, वही फिर घर वापस जाना। अगर आप पाँच लाख अगर इंडिया से अगर वर्कर आते हैं तो पाँच से जो साठ से सत्तर हज़ार मिनिमम, देखिए हाईएस्ट बता रहा हूँ, नहीं तो इंडिया से आते हैं तो चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार से जो है प्लांटेशन का खास करके काम में आ सकता है वर्कर, इतना ही नॉर्मल है। और वहीं अगर बात करूँ bangladesh लोगों का तो चार से पाँच लाख रुपया तक वो लोगों का खर्चा होते हैं, जो ढाके का जो ये होते हैं तो वो लोगों का जो है इतना खर्चा होते हैं दोस्तों। और इसमें जो न्यूज़ में बोलते हैं कि देखिए इतना तो खर्चा करके आते हैं, बहुत सारे री जो आ, कर्जा लेके आते हैं, तो वही लोगों का क्या हालत होगा, ये सोचते हुए जो है बहुत सारे ऐसे जो आ, सरकार का जो आ, टीम था, ये लोगों ने सभी को ये किया है। और बहुत सारे ऐसे जो अभी नए नए अपडेट आते हैं और जिस तरह जानकारी मिलते हैं सरकार को उस तरह फिर जो है कार्रवाई करते हैं। लेकिन आप लोगों को मैं यही सतर्क रहने के लिए बोल रहा हूँ दोस्तों कि फ्रॉड जो है वीज़ा से आप लोग भी बचे। ऐसा नहीं कि सिर्फ bangladesh का जो है एजेंट लोग ही फ्रॉड करते हैं, बहुत सारे ऐसे देश के हैं वो एजेंट लोग जो हैं फ्रॉड करते हैं सिर्फ पैसे के लिए। किसके लिए दोस्तों? वो लोग का खुद का कमाई के लिए जो है आपके साथ जो इतना धोखाधड़ी करते हैं और आपको दूसरे कंट्री में ला के छोड़ देते हैं, ना ही तो आपको काम दिला पाते हैं और ना ही कुछ कर पाते हैं, और आपको जो है दूसरे कंट्री में आके आप भटकते रहिए। ऐसा नहीं कि आपको यहाँ पर काम मिल जाएगा, आपको यहाँ पर कौन पहचानता है, ये इंडिया है जो आपको कोई पहचानेगा, या नहीं पहचानता तो काम देगा, ऐसा नहीं है। तो दोस्तों इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि मलेशिया का भी जो प्लांटेशन जो वर्क वीज़ा है अभी तो देखिए रोक लगा के रखे हैं, सरकार का ऐसा अलाउंस है। अगर इसके बीच अगर कोई खुलता है तो फिर आप लोगों को वीज़ा मिलेगा, लेकिन आप लोग भी सावधान और सतर्क होकर आइए यहाँ पर मलेशिया में। ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन कब वीज़ा फिर ओपन होगा। और एक भाई मुझे कमेंट किया था कि वीज़ा जो है कब तक ओपन होगा और कितना खर्चा लगता है। तो इंडिया से अगर आप आते हैं दोस्तों तो मिनिमम आपको पचास हज़ार पैंतालीस हज़ार इतना खर्चा होगा। अगर एजेंट का बात करूं तो मैं एजेंट का किसी का भी एड्रेस नहीं देता हूं दोस्तों, क्योंकि अभी ज़्यादा फ्रॉडगिरी चल रहा है और आपको अगर एजेंट का नंबर दे दूं या तो फिर एजेंट का नाम बता दूं तो बहुत ही मुश्किल में पड़ सकते हैं, क्या पता आपको भी फंसा दे।
लेकिन मैं अगर बात करूँ कि मैं कहाँ से आया था, तो मैं कोलकाता से आया था दोस्तों। और कोलकाता से जो आ, आ, कबीर बोलते हैं उसके पास से आया था। मैं आप लोगों को बता दूं कि आयन कॉन्सुलेंट सर्विस उसका नाम था, ठीक है। लेकिन मैं आप लोगों को वहाँ पर जाने के लिए आग्रह भी नहीं करूँगा और ना ही मना करूँगा। मैं वहाँ से आया हूँ दोस्तों। और कोलकाता जो आयन कॉन्सुलेंट सर्विस है जो है वहाँ पर, तो वहाँ से हम लोग आए थे। कबीर का जो एजेंट के द्वारा जो आए थे, कबीर एक तो एक मैन एजेंट है कोलकाता का। अगर आप लोगों को बता दूं कि कोलकाता का अगर कोई एजेंट मैन है तो कबीर है, और हम लोग उसके द्वारा आए थे। लेकिन छोटा मोटा पहले हम लोग को भी एजेंट पकड़ना पड़ा था, तो उस एजेंट के द्वारा ही हम लोग फिर आए थे। लेकिन कोलकाता का अगर एजेंट अगर आप लोगों को बता दूं तो मैन जो एजेंट है वो कबीर है, जो मलेशिया में खास करके प्लांटेशन वर्क में, रेस्टोरेंट में, होटल में वो काम में लगवाते हैं, वही एजेंट है। और जो कोलकाता के अंदर एक ही जो है उसका जो है सरकारी लाइसेंस है, बगैर वहाँ पर कोई भी नहीं है दोस्तों, और ना ही आपको कोई भी कुछ कर सकते हैं। अगर कबीर का एजेंट, अगर कबीर एजेंट है, मैन एजेंट, अगर वहाँ पर अगर आप लोग पता कर सकते हैं तो फिर वहाँ से फिर आ सकते हैं, क्योंकि वो झूठ झूठ नहीं बोलेगा शायद, क्योंकि देखिए अभी अगर जो सटीक रहेगा उसी में भेजेगा वो। और किसी के बारे में तो उतना बता नहीं सकते हैं दोस्तों कि कौन किस तरह क्या करता है। लेकिन जिस जहाँ से आए थे, बहुत ही भाई लोग का ये सवाल था, तो मैंने बता दिया दोस्तों कि मैंने कोलकाता से कबीर के पास से आया था। उसका जो ऑफिस का नाम है आयन कॉन्सुलेंट सर्विस, ऐसे कुछ नाम है, वहाँ से आए थे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसी तरह नई नई वीडियो में मिलेंगे आप लोगों के पास डेली, और नई नई जानकारी लाते रहेंगे। तो अगर अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना दोस्तों, तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, इसी तरह नई नई वीडियो देखने के लिए और नई जानकारी पाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।